ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि बी नाम के जातक एवं R नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आप दोनों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि बी नाम के जातक एवं R नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। मित्रों, आपको बता दें कि बी नाम के जातक एवं R नाम के जातक अपने जीवन में हमेशा विवाद से दूर होने का प्रयास करते हैं। ये दोनों जातक हमेशा विवादास्पद दुनिया से दूर होने का प्रयास करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि बी नाम के जातक एवं R नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में शांति एवं खुशहाली के साथ जीना पसंद करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि इन दोनों लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा मिलनसार होता है। इस नाम के जातक नम्रता एवं करुणा के गुणी होते हैं। इस नाम के दोनों लोगों में नम्रता और करुणा बहुत ज़्यादा होता है। मित्रों, आपको बता दें कि R नाम के जातक बी नाम के लोगों की तुलना में बहुत ज़्यादा मिलनसार होते हैं, जिसके कारण बी नाम के लोगों को R नाम वाले लोगों के इस स्वभाव के कारण बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि R नाम के जातक हमेशा अपने करीबी लोगों के साथ में रहना पसंद करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि R नाम के लोगों में कूटनीति का स्वभाव बहुत ज़्यादा होता है।
जिसके कारण इन दोनों के बीच में कभी-कभी छोटे-मोटे टकराव हो सकते हैं। मित्रों, इसके अलावा इन दोनों लोगों के बीच में अनुकूलता का दर बहुत ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि ये दोनों जातक बहुत ज़्यादा रोमांटिक होते हैं एवं इसके अलावा भौतिकता का दिखावा ये दोनों जातक बहुत ज़्यादा करते हैं। तो मित्रों, अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो बी नाम के जातक एवं R नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के बारे में आपका जो भी विचार हो तो अपने विचार को आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। धन्यवाद।